ये कहानी है दो मेंढक की, जिसमें एक मेंढक मोटा था और एक मेंढक पतला था। दोनों मेंढक एक तालाब में साथ रहते थे। वे दोनों सारा दिन तालाब में खेलते, गप्पे मारते, दोनों तालाब की नई नई जगह में जाकर घूमते। एक दिन दोनों मेंढक तालाब से बाहर एक खेत में पहुँच गए। उन्होंने देखा कि एक आदमी अपनी गाय से दूध निकाल रहा था। उन्होंने ये सब कभी पहले नहीं देखा था। फिर उस आदमी ने वो दूध निकाल कर एक बाल्टी में डाल दिया। ये देखकर दोनों बहुत हैरान हुए, क्योंकि उन्होंने कभी ये सब नहीं देखा था। उन्होंने सिर्फ तालाब का गंदा पानी ही हमेशा देखा था। उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम इस सफ़ेद पानी में तैरें। ये सब डिसाइड करने के बाद दोनों मेंढक ने बाल्टी में छलांग लगा दिया। उन दोनों को ये सफ़ेद पानी बहुत अच्छा लगा। दोनों वहाँ मस्ती करने लगे। खूब सारी मस्ती करने के बाद मोटे मेंढक ने पतले मेंढक को कहा कि चलो यार, अब हम अपने घर चलते हैं, जंगल वापस चलते हैं। तो इस पर पतला मेंढक भी कहता है, हाँ चलो। अब दोनों बाल्टी से बाहर आने की कोशिश करते हैं, पर वो बाल्टी इतनी बड़ी होती है कि वो दोनों वहाँ से निकल ही नहीं पाते। वो बहुत सारी मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, पर फिर भी वो वहाँ से नहीं निकल पाते। उसके बाद पतले वाले मेंढक उस मोटे वाले मेंढक को बोलता है कि भाई, हमें यहाँ से निकलना तो है, तो कोशिश भी करनी ही पड़ेगी। पर हमने अभी तक बहुत कोशिश कर ली, पर फिर भी हम असफल रहे। इसलिए अगर हम लगातार तैरते रहेंगे तो कोई ना कोई हमें इस बाल्टी से बाहर निकाल ही देगा। मोटा मेंढक पतले मेंढक की बात मान लेता है और दोनों तैरने लगते हैं। अब दोनों मेंढक तीन घंटे तक लगातार तैरते रहते हैं और मोटे वाले मेंढक थक जाता है। और इसके बाद पतला मेंढक उसको कहता है कि अगर तू थक जाएगा तो तू मर जाएगा, क्योंकि अगर तू तैरना बंद कर देगा तो तू पानी में कैसे रहेगा। हमको मरना नहीं है, तू पैर चलाते जा, जब तक तू चला सकता है चलते जा। अब मोटा मेंढक बहुत ही ज़्यादा थक जाता है। अब वो पतले मेंढक को कहता है कि मुझसे अब नहीं हो पाएगा, हम दोनों बचपन के दोस्त हैं, हम दोनों ने खूब सारी मस्ती की, हम दोनों साथ रहे, पर लगता है आज हमारा सफ़र यही ख़त्म हो जाएगा। अब मैं और मेहनत नहीं कर सकता, अब मैं और पैर नहीं चला सकता, अब मुझे लगता है मैं डूबकर मर जाऊंगा। और उस पतले मेंढक के सामने उसके बचपन का मोटा मेंढक डूबकर मर जाता है। ये देखकर वो पतला मेंढक और ज़्यादा तेज़ी से पैर चलाने लग जाता है। उसके अंदर आग लग जाती है कि अब कोई भी तरीके से मुझे इस बाल्टी से बाहर निकलना ही है, कुछ भी हो जाए मैं हार नहीं मानूंगा। अगर मैंने भी हार मान ली तो मैं भी डूबकर मर जाऊंगा। अब पतला मेंढक ज़ोर से अपने पैर चलाने लगता है। हम सब जानते ही हैं कि अगर दूध को ज़्यादा समय चलाया जाए तो उसमें से मक्खन बाहर आने लगता है।
और इसी तरह वो दूध भी मक्खन बन गया, क्योंकि बहुत घंटों से वो दोनों मेंढक उस दूध में पैर चला रहे होते हैं, इसीलिए उस दूध में से मक्खन बाहर आने लगता है। दूध में मक्खन आने पर वो मेंढक उसके ऊपर बैठ जाता है और पूरे ज़ोर से छलांग लगाकर उस बाल्टी से बाहर आ जाता है। बाहर आने के बाद वो मेंढक सोचता है कि आज मेरे साथ ये क्या हो गया, मेरे आँखों के सामने मेरे बचपन का दोस्त डूबकर मर गया। और उस दोस्त की मौत क्यों हुई? क्योंकि उसने हार मान ली थी, उसने तैरना बंद कर दिया। अगर वो भी आज थोड़ा और मेहनत कर लेता, थोड़ी और कोशिश कर लेता, तो शायद वो भी मेरे साथ बाल्टी से बाहर आ जाता। इसके बाद वो मेंढक जंगल की ओर चला जाता है। कुछ दिन बाद वो मेंढक एक लेडी मेंढक के साथ शादी कर लेता है। उसके बच्चे होते हैं और वो अपने बच्चों का नाम उस मोटे मेंढक के नाम से रख देता और वो अपने बच्चों को रोज़ शाम को ये कहानी सुनाता कि मेरा एक मोटा दोस्त हुआ करता था जिसके साथ मैं पूरे जंगल में घूमता था, पर एक दिन हम दोनों एक दूध की बाल्टी में गिर जाते हैं और मेरे दोस्त ने हार मान ली, जिसके कारण उसने तैरना बंद कर दिया और वो बाल्टी में डूबकर मर गया। मैं तुम बच्चों को भी यही कहना चाहता हूँ कि ज़िंदगी में कुछ भी हो जाए पर कभी भी ज़िंदगी में हार मत मानना। अगर तुमने भी जल्दी हार मान ली, मेहनत नहीं की, तो तुम्हारा भी वही हाल होगा जो मेरे दोस्त का हुआ है। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि दूध का दही ज़रूर बनेगा, लेकिन उसमें वक्त लगता है और अगर हमने वक्त से पहले हार मान ली तो हमारा भी उस मेंढक की तरह हाल हो सकता है। तो दोस्तों, ज़िंदगी में वो सब ना मिले ये ज़रूरी नहीं होता, पर ये बात ज़रूर याद रखना कि लाइफ में मिलता उन्हीं को है जो कभी भी हार नहीं मानते। दोस्तों, हमें चाहिए वो चीज़ मिले चाहे ना मिले, पर हमें आखिरी दम तक प्रयास करना है, मेहनत करनी है। दूसरे हमें लाख बार कहें कि तू कुछ नहीं कर सकता, तू नहीं कर सकता, पर दोस्तों अगर आपके मन में इच्छा है तो आप ज़रूर कुछ ना कुछ ज़रूर करोगे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।